अपने हाथों को उठाओ प्रभु, जो ग्रेस, जो अनुग्रह मैं देखूं, जो ग्रहण करूं, मैं उसको कभी गाली ना देने पाऊं, तुझसे पीछे हट के या पाप करके। मांगो परमेश्वर अपने हाथों को उठा के। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं। रोमियो की पुस्तक नौ उसकी तेरह आयत को हम पढ़ेंगे। उसमें लिखा, जैसा लिखा है कि मैंने याकूब से प्यार किया और एसाव को अप्रिय जाना। ग्यारह आयत में लिखा, अभी ना तो बालक जन्मे थे, ना उन्होंने भला या बुरा किया था, इसलिए कि परमेश्वर की मनसा जो चुन लेने के अनुसार है, कर्मों के अनुसार नहीं, परंतु बुलाने वाले के कारण है, बनी रहे। उसने कहा, जेठा छोटे का दास होगा, जैसा लिखा है मैंने याकूब से प्यार किया और एसाव को अप्रिय जाना। परमेश्वर ने आपको चुना फल लाने के लिए, हाँ या ना? अगर आप परमेश्वर में आ चुके हैं, बपतिस्मा ले चुके हैं, यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण कर चुके हैं, तो बाइबल कहती है आप चुने गए हैं फल लाने के लिए। बोने वाला बीज बोने के लिए निकला, एक बीज मार्ग के किनारे गिरा, एक बीज पथरीली भूमि पे गिरा, एक झाड़ियों के बीच गिरा, एक उत्तम भूमि पे गिरा। तीस गुना, साठ गुना, वो सौ गुना फल लेके आया। इसका मतलब बीज में ताकत है कि वो सौ गुना फल लेके आ सके, हाँ या ना? उसी तरह से जब आप परमेश्वर में आते हैं, उद्धारकर्ता यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं, परमेश्वर में अपना जीवन प्रभु को देते हैं, आपके अंदर सौ गुना फल लाने की ग्रेस और ताकत काम करती है। और परमेश्वर ने कहा, जो दौड़ में तुम्हें दौड़ना है, तुम्हारी दौड़ क्या है कि तुम फल लेके आ सको और तुम्हारा फल क्या हो, बना रहे। ये क्या है तुम्हारी तुम्हारी दौड़ है, तुम्हारी बुलाहट है कि तुम फल लेके आ सको। परमेश्वर ने कहा, मैंने याकूब से प्यार किया और एसाव को अप्रिय जाना। और लिखा अब तक वो दोनों जन्मे भी नहीं थे, तभी परमेश्वर ने कहा जेठा छोटे का क्या होगा, दास होगा। आपने ध्यान से समझना आज का वचन। याकूब से परमेश्वर ने क्या किया? प्यार किया, एसाव को अप्रिय जाना। अगर अब तक आपके बच्चे जन्मे ही ना हो दोनों, और परमेश्वर कहे कि जेठा बड़ा जो होगा वो छोटे का दास होगा और बड़े को मैं प्यार नहीं करूंगा और छोटे से प्यार करूंगा, तो क्या ये नाइंसाफी नहीं? अभी तो उन्होंने पाप किया ही नहीं है कुछ भी। बाइबल कहती है परमेश्वर अपने पूर्व ज्ञान के अनुसार, यानी परमेश्वर आज जानता है कि आप स्वर्ग में जाएंगे या नरक में जाएंगे। फिर आप बोलोगे अगर परमेश्वर जानता है कि मैं स्वर्ग में जाऊंगा या नरक में जाऊंगा तो मैं कुछ भी करूं, ऐसा नहीं है। परमेश्वर ने कुछ चीजें आपके डिसीजन पे छोड़ी हैं और वो आने वाले टाइम का डिसीजन भी जानता है कि आप कौन सा लोगे।
ये उसका होनहार का ज्ञान कहती है बाइबल, पूर्व ज्ञान कहती है, फोर नॉलेज कहती है कि परमेश्वर कहता जेठा छुटके का क्या होगा? दास होगा। कारण क्या था? बाइबल कहती, पतरस ने कहा अपने भविष्यद्वक्ताओं की, अपने प्रभु के दासों की गवाही को ध्यान में रखते हुए परमेश्वर में चलो। उनकी शुरुआत देखते हुए और परमेश्वर ने किस तरह से उनको बढ़ाया, उनको देखते हुए तुम अपनी जिंदगी व्यतीत करो। इसहाक की मैरिज कैसे हुई थी? अब्राहम का दास नौकर गया था और इसहाक के लिए एक लड़की लेके आया था जिसका नाम क्या था? रिबका। हाँ या ना? आप जानते हैं अगर आप क्रिश्चियन हैं और आप अगर लव मैरिज करना चाहते हैं या आप शराब पीना चाहते हैं तो आपको ऊपर से आवाज नहीं आएगी तुम मत कर। इसहाक की अगर आप लाइफ देखो तो जो चीजें उसने परमेश्वर के वचन में होके की, वहां वो ब्लेस है। कैसे अब्राहम का नौकर आके बोलते हैं कि इसहाक तेरे पिता ने मुझे भेजा था कि तेरे लिए मैं वाइफ लेके आऊं, पर इस देश की लड़की अन्य जातियों में से नहीं, अपने देश में से मैं परमेश्वर को मानने वाली लेके आऊं। अब मैं ये लड़की लेके आया हूं, ये परमेश्वर की इच्छा है। और बाइबल कहती है इसहाक ने कहा ठीक है, परमेश्वर की इच्छा को मैं स्वीकार करता हूं। और उसने लिखा रिबिका को उसने अपनी पत्नी स्वीकार किया। हाँ या ना? पर जब बाइबल कहती जब याकूब अपने मामा के घर गया तो उसे एक लड़की पसंद आई जिसका नाम क्या था? राहेल। अब अगर याकूब बुद्धिमान होता, आप जानते कई सफरिंग्स, कई आपके दुख, कई आपके सताव परमेश्वर की ओर से नहीं मिले आपको, वो आपने खुद मोल लिए। बाइबल कहती जब वो गया, क्योंकि याकूब जो था एक इमोशनल इंसान था, इमोशनल था वो। जब वो गया उस कुएं के पास, लिखा वो खड़ा था और उसने पूछा क्या लाबान यहीं रहता है, क्या लाबान अच्छा है? क्योंकि वो लाबान के घर जाना चाहता था। और लोगों ने कहा हाँ लाबान ठीक है, देख उसकी लड़की राहेल अपनी भेड़ों को लेके आ रही है ताकि वो पानी पिला सके। लिखा उसने राहेल को पकड़ा, चूमा और उसे उसे लिपट कर रोया, क्योंकि याकूब क्या था? एक इमोशनल इंसान। परमेश्वर इमोशनल नहीं, वो क्या है? स्पिरिचुअल। अब दाऊद कामयाब क्यों हुआ या सुलेमान कामयाब क्यों हुआ? क्योंकि सुलेमान ने अपने बाप की गवाही को ध्यान से देखा था कि मेरा बाप था अपने भाइयों में जो अकेला पवित्रताई में था, बाकी सारे भाई ऐश कर रहे थे, लेकिन दाऊद परमेश्वर की आराधना कर रहा था और परमेश्वर में खड़ा और अड़ा था। और सुलेमान ने अपने बाप की गवाही को ध्यान से देखा था कि मेरे बाप ने किस तरह से परमेश्वर में खड़े होके परमेश्वर की आशीष को लिया, और जो राजा होने की पदवी मेरे बाप के बड़े भाई की थी, परमेश्वर ने उसे नहीं दी, मेरे बाप दाऊद को दी। वैसा ही सुलेमान चलता रहा और परमेश्वर ने अबशालोम को छोड़ दिया। कौन था अबशालोम? अबशालोम भी दाऊद का बेटा था।
एक रानी का बेटा था और उसका नाना क्या था? गशूर का राजा। अब अगर राजा बनाने के लिए सबसे बेस्ट कैंडिडेट चाहिए था तो वो अबशालोम था, क्योंकि नाना राजा था, मां राजकुमारी थी। पता था राजाएं, राजा कैसे बैठते हैं, उठते, कैसे काम करते हैं, लेकिन परमेश्वर ने किसको चुना? सुलेमान को चुना। हाँ या ना? आज कुछ लोग अपने लाइफ में धोखा खा के बैठे अपने बिजनेस पार्टनर से, इसलिए नहीं कि बिजनेस पार्टनर ने उनको धोखा दिया, वो इसलिए धोखा खा के बैठे हैं क्योंकि उन्होंने परमेश्वर को धोखा दिया और धोखा काटा संसार में से। आप भूल जाओ कि आप परमेश्वर को धोखा देंगे और संसार आपसे न्याय करेगा, भूल जाओ। हाँ, आप जो बोते हैं वो वो काटते हैं। अब याकूब को इस बात का ध्यान रखना चाहिए था कि मेरे फादर की मैरिज कैसे हुई थी। क्या मेरा फादर ढूंढने गया था रिबिका को? हाँ, क्या उसने अपनी आंखों से रिबिका को पसंद किया था? नहीं। अगर आप ध्यान से लाइफ देखें आप याकूब की और उसके पापा इसहाक की, तो आपको इसहाक की मैरिड लाइफ याकूब की मैरिड लाइफ से सौ गुना ज्यादा ब्लेस नजर आएगी। अब अगर आप स्पिरिचुअल हैं, क्या आप नहीं जानते परमेश्वर ने मेरी जिंदगी में क्या किया? क्या आप नहीं जानते यहां पे परमेश्वर क्या कर रहे हैं? और फिर भी अगर हम पवित्रताई में ना चले, इतना वचन सुन के भी, इसका मतलब आप भी दूसरे याकूब हैं कि परमेश्वर आपके साथ भी होगा, पर आप साथ साथ अपनी लाइफ में सफर भी करेंगे, क्योंकि आपने अपने शरीर पर अब तक काबू नहीं किया। अब परमेश्वर गलती करने पर अपने बच्चों को त्यागता तो नहीं, छोड़ता तो नहीं, पर उस गलती के कारण उस, उनको सफरिंग सहनी पड़ती और दुख सहना पड़ता है। इससे परमेश्वर उनको बचाता भी नहीं। अब अगर वो ध्यान से देखता, मेरा फादर जो था वो लड़की ढूंढने नहीं गया था, और बाइबल कहती जब वो राहेल को देखते हैं तो राहेल से प्रेम कर बैठते हैं और उसके पिता को बोलता है मैं राहेल के लिए सात साल तेरी सेवा करूंगा। ए मूर्ख इंसान, क्या तेरे बाप ने एक लड़की के लिए सात साल क्या सात महीने भी सेवा की किसी की? पर तू अपने मुंह से क्या कहते हैं कि मैं सात साल तेरी सेवा करूंगा। और फिर उसने कहा कि ठीक है, और किसका शादी कर दी? उसकी बड़ी बहन की शादी कर दी। कहता है सात साल तू और सेवा कर, क्योंकि उसने कमजोरी देख ली कि याकूब के अंदर कमजोरी है, ये लव मैरिज उसकी कमजोरी है। और शैतान आपकी कमजोरियों को फायदा उठा के जो चीज आपको छह महीने में मिल सकती है, इक्कीस साल और चौदह साल लगवाता आपकी लाइफ में। अपने फादर लिखा, अपने भविष्यद्वक्ताओं की, परमेश्वर के दासों की गवाही को सुनो और उसको फॉलो करो, उसने कहा, क्योंकि वो आपके लिए परमेश्वर ने बनाई है।
चौदह साल उसने लड़कियों के लिए सेवा की। अभी भी लाबान सात साल और उसको फंसाना चाहता था वहां पे। मिरेकल हुए याकूब की लाइफ में, परमेश्वर ने उसे छुड़ाया, उसे दर्शन दिए, भेड़ बकरियों वाला मिरेकल उसकी लाइफ में किया कि जब वो चितकबरे बच्चे चाहता था चितकबरे होते थे, काले चाहता था काले होते थे, व्हाइट चाहता था व्हाइट होते थे। मिरेकल किया, पर उसके कारण कि वो इमोशनल था और अपने इमोशंस को फॉलो करता था, उसको अपनी लाइफ में दुख भी झेलने पड़े। आपको ये ध्यान रखना है कि जो ग्रेस आपको मिली है आप उसको गाली नहीं दे सकते। अगर आप स्पिरिचुअल हैं तो आपको यह समझना चाहिए मेरे आसपास जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है। और मैंने कहा अगर आप इस प्रिविलेज को नहीं समझोगे, आप इस ग्रेस को नहीं समझोगे और बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड के चक्करों में पड़ोगे और पाप के चक्करों में पड़ोगे, तो आप इस अनुग्रह को गाली निकाल रहे हो कि बाप के पास लाखों भेड़ें मौजूद हैं और बेटा जंगलों में जा रहा है शिकार खेलने के लिए, टाइम वेस्टर। और परमेश्वर ने कहा मैं इसको अप्रिय, मैंने इसको अप्रिय जाना। याकूब को मालूम है कि मेरे बाप ने मेहनत नहीं की ये सब कामों के लिए कि मेरे धर्म और राज्य की खोज कर सब वस्तुएं तेरे पीछे पड़ के अपने आप आएंगी तेरे पास। तो मेरे बाप ने इन चीजों के लिए मेहनत नहीं की, वो शाम को ध्यान करने के लिए मैदान में जाता था, मैं भी प्रभु की ओर ध्यान लगाऊंगा और परमेश्वर मेरा इंतजाम करेगा। पर बाइबल कहती है उसने अपनी आंखों की बात को सुना और चौदह साल उस घर में सेवा करता रहा जहां उसकी अप-, अपनी सेवा होनी चाहिए थी, पर वो सेवा करता रहा। कुछ डिसीजन आप लेते हो और परमेश्वर आपको मना नहीं करता, पर आपको उसका असर भी अपनी लाइफ में नजर आता है। परमेश्वर आपको छोड़ता या त्यागता तो नहीं है, पर आपको वो सफरिंग्स में से गुजरना पड़ता है। जो चीजें आपको महान बनाती है वो क्या है? छोटी, पर है क्या? बड़ी। कि क्या आपको नहीं पता आपके फादर की testimony क्या है, क्या आपके स्पिरिचुअल मेंटर की testimony क्या है? तो उसकी testimony को क्यों नहीं फॉलो किया जाए और अपनी लाइफ में वो ब्लेसिंग्स हासिल की जाए? और ये पॉसिबल था। सुलेमान ने किया ऐसा, अपने बाप की तरह चला वो और अपने बाप की तरह बना वो। बाकी भाई नहीं बन सके, अबशालोम नहीं बन सका, किसी को ताकत में भरोसा था, कोई पाप में था, कोई केयरलेस था अपनी लाइफ में। पतरस ने कहा उन भविष्यद्वक्ताओं को जो तुमसे पहले थे, उनका एंड देख के, उनकी शुरुआत देख के परमेश्वर ने किस तरह से उनको बढ़ाया और आशीषित किया, तुम भी उन्हें फॉलो करो और तुम भी उन गवाहियों को देखते हुए परमेश्वर में चलो। कुछ सफरिंग्स परमेश्वर की ओर से नहीं, किसने मोल लिए? खुद इंसान ने। कुछ सफरिंग परमेश्वर नहीं चाहता याकूब झले, पर वो गया और उसने झली। अपनी मां की बात को सुना, अपने पिता से झूठ बोला, उसकी आशीष ली और भागना पड़ा उसे।
जबकि वो ये नहीं जानता था कि ये आशीष पहले से उसकी है, क्योंकि पहलोठा होने का अधिकार उसका भाई उसे बेच चुका है। कोई आशीष, कोई ब्लेसिंग जो गलत रीति से वचन से बाहर होके आपको मिले, वो एक्चुअल में आपको तंग करेगी बाद में। अपने फादर की गवाही को क्या करना? फॉलो करना। जो गवाही हम सुन रहे हैं, जो अगुए की गवाही हम सुन रहे हैं, जिस तरह की चर्च में हम जा रहे हैं, उसे फॉलो करना है, उसे उसे एग्जैक्टली फॉलो करना है अपनी लाइफ में, ताकि वो सेम ग्रेस आपकी लाइफ में फॉलो कर सके। कुछ चीजें जहां पे आपको सफर नहीं करना, वो नहीं करना। क्यों जानबूझ के फंसना, क्यों जानबूझ के लड़ाई मोल लेनी? अब आपको मालूम है आप क्रिश्चियन हो, आप मसीह में हो, आत्मा से भरे हुए हो, लेकिन एक कमी है कि लव मैरिज हो रही है। किससे? अन्य जातियों से। अब आप उस सिर्फ मैरिज नहीं करवा रहे हो, आप उस सब उन सब श्रापों को भी आप मोल ले रहे हो जो उसके परिवार के ऊपर है। आप, आप उन सब कर्ज से आपको फाइट करनी पड़ेगी मैरिज के बाद जो आपके पार्टनर के खानदान के ऊपर है। फिर आप बोलोगे कि हस्बैंड बड़ा अच्छा है, वाइफ बड़ी अच्छी, दोनों से अलग अलग मिले तो दोनों स्वर्गदूत लगते हैं, पर आपस में बनती नहीं, क्योंकि आपने सिर्फ एक मैरिज नहीं की है, आपने उस परिवार के पूरे कर्ज को भी क्या किया, आपने खरीदा है। अब फालतू की मेहनत करो, अब फालतू की प्रेयर करो, अब उसे तोड़ो, अब उसे काउंसलिंग करो, उनके घर वालों को काउंसलिंग करो, उन्हें मसीह में लेके आओ। मतलब जो काम आसानी से मसीह में जाने के, मसीह घराने में शादी करने में हो सकता था, उसको आपने तीन चार पांच छह सात दस साल लंबा करके फ्री की फालतू की लड़ाई मोल लेके आप बैठ गए हो। एक मैरिज हुई इसहाक की, हुई कि नहीं हुई? याकूब ने कितनी करवाई? हाँ, कितनी कराई? कितनी? दो। और सुखी कौन था? इसहाक। याकूब के घर में बस यही लड़ाई चलती थी। वो छोटी बोलती थी आज वो मेरे साथ सोएगा, बड़ी बोलती थी नहीं आज वो मेरे साथ सोएगा। सारी उम्र निकल गई। बाइबल पढ़ के देख लो अपनी। जिससे याकूब प्यार करता था वो झूठ बोलने वाली औरत थी, चोरी करने वाली औरत थी। याकूब से जो प्यार करती थी उससे याकूब प्यार नहीं करता था। सब कुछ वेस्ट हो गया लाइफ में। कारण क्या? इमोशनल, इमोशंस। बंद कर दो वो गाने सुनने जो आपको इमोशनल करें, बंद कर दो। कुछ लोग बोलते हैं याकूब ने भी तो लव मैरिज की थी, उसके जैसी लाइफ चाहते हो तो कराओ, फिर जाओ फंसो, फिर वो मेरे पास आएगा, वो मेरे पास, सारी उम्र निकाल दी उन्होंने। कितने मेरी बात को समझ रहे हैं? अगर आप आसपास का माहौल ना समझे तो आप एक मूर्ख इंसान हैं। जब आप गाली देते हो अनुग्रह को, कि जो आप पे अनुग्रह हुआ आप उसको गाली देते हो कि आपको एक ड्यूटी मिली, आपको एक जॉब मिली, अब आप चोरी कर रहे हो, आप गाली दे रहे हो प्रभु के अनुग्रह को, और प्रभु अपने टाइम पे जवाब देता है अगर एकदम से ना दे तो।
परमेश्वर ने कहा जो अनुग्रह तुम पे हुआ उसे व्यर्थ मत जाने दो, जो ग्रेस तुम पे आई उसे व्यर्थ मत जाने दो। हर चीज का टाइम है। परमेश्वर जानता है उसने आपको बनाया, कौन सी चीज आपको कब देनी उसे सब मालूम है। आदम के लड़की ढूँढने गया था, मैं कल्ला हो गया, मैं कल्ला हो गया, बचा लो मैनू। हाँ, परमेश्वर ने कहा तू अकेला है, मैं तेरे को लड़की देना चाहता हूं, मेल देना चाहता हूं। उसने नहीं कहा परमेश्वर मुझे मेल चाहिए। परमेश्वर कहता तू अकेला है। आदम प्रभु के कामों में बिजी था। जो काम प्रभु ने आपको दिया, अगर आपको, आप स्टडी कर रहे हो, आप स्टूडेंट हो, आप, आप नए विश्वासी हो, आप नए पास्टर हो, जो काम आपके सामने उस काम पे ध्यान दो जो परमेश्वर ने आपको दिया, क्योंकि उसी में आपकी इज्जत छुपी, ब्लेसिंग छुपी, आपके जनरेशंस की ब्लेसिंग उसमें छुपी। पर ध्यान कहां है? इधर उधर। ताकि शैतान नहीं चाहता अगर तू मसीह में आए गया तो तू कामयाब हो सके, क्योंकि कामयाब व्यक्ति, बचा हुआ व्यक्ति अपने घराने को बचा सकता है, अपने नगर को बचा सकता है। आप वो होंगे जो अपने नगरों को बचाएंगे, परिवारों को बचाएंगे। ओह, बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रीज और आप में से निकलने वाली चर्च में आपको क्या बताऊं क्या होने वाला है। आमीन। आपने फॉलो करना है जो आपके अगुओं ने फॉलो किया, उनकी लाइफ में जो रिजल्ट आया, आपको क्या करना है एग्जैक्टली उन्हें फॉलो करना है, कॉपी करना है उन्हें, जो बाइबल कहती है। अगर आप परमेश्वर की ग्लोरी के लिए करोगे, टाइम का वेट करोगे, आपको वो बेस्ट देगा। पर अगर आप खुद करना चाहोगे तो परमेश्वर ये समझता है कि तू ये समझता है कि तेरी योजना मुझसे भी ज्यादा बड़ी है और तू मुझसे भी ज्यादा समझदार है, तो तू बन समझदार अपनी निगाह में। और बाइबल कहती है अपनी निगाह में कभी बुद्धिमान मत बनना। परमेश्वर बराबर का मौका देता है हर एक जन को, हर एक जन को बराबर मौका देता है वो। आपने उसे फॉलो करना है और अपनी लाइफ को इतना अच्छा बना के रखना है कि जब लोग आपको देखें और सुने, आपके परमेश्वर को ढूंढना चाहे वो कौन है, वो उसको देखना चाहे वो। आप एक बार अगर वो बोलो आप चर्च में चलो, तो वो दस, सुबह दस बजे की मीटिंग के लिए आपके घर में सात बजे खड़ा हो कि कहीं मैं मिस ना हो जाऊं आज मीटिंग में जाने से। ये कौन सा परमेश्वर है जिसने तुझे पूरी तरह से बदल दिया, चेंज कर दिया? क्या आप नहीं जानते आप फल लाने के लिए चुने गए? आप चल के देखो आपकी लाइफ का बड़े से बड़ा अटैक, जिसे आज आप नोट करके लाए हो कि डॉक्टर ने ये कहा ये कभी नहीं है, ये कभी नहीं हो सकता, या फलाने ने कहा, या कुछ भी ऐसा, इस लाइफ को फॉलो करके देखो। इस पवित्रता की लाइफ को जो मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं, फॉलो करके देखो, आपका वो अटैक टुकड़ों में होगा, आपके सामने रो रहा होगा। मैंने कहा आप फॉलो करके देखो, मैं नहीं कहता मेरी लाइफ में निराशा नहीं आई या मैं थका नहीं या क्विट करने का मन नहीं किया, सब कुछ हुआ, पर मेरे चेहरे से वो कभी नजर नहीं आता था। रात को रोता था और सुबह परमेश्वर मुझे नई ताकत देता था, नहीं आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है। और जब कुछ साल बीत गए तो मालूम हुआ कि क्यों शैतान मुझे डराता था, क्यों मुझे धमकाता था, क्यों मुझे वो नीचे गिराने की कोशिश करता था, क्योंकि आज जो परमेश्वर मुझे देना शुरू कर चुका है। हालेलुया। उसके बाद जब सेवा शुरू हुई 2008 में, तब समझ आई क्यों शैतान मुझे घबराने की कोशिश कर रहा था। साल बीतते गए, महीने बीतते गए, ऊंचाई बढ़ती गई, बढ़ती जा रही, और आप मेरे साथ ऊंचे और बड़े हो रहे हो चर्च। आप चल के देखो इस लाइन के अनुसार, जो मैं आपको जो ट्रैक दे रहा हूं, चल के देखो उसके अनुसार। अड़े और खड़े रहने वाला स्वभाव, पाप में ना गिरने वाला, और अनुग्रह को गाली कभी मत दो। आमीन। आपको एक ग्रेस मिले और आप उस ग्रेस में पाप कर बैठो, ये गाली देना है अपने अनुग्रह को, अपनी ग्रेस को। आप जिस दिन अपनी ग्रेस को समझते हो कि जो प्रभु ने आपको ग्रेस दी है वो छोटी क्यों ना हो, और आप उसे गाली नहीं देते, आपको छोटी ग्रेस क्यों ना मिले। क्या ग्रेस आपको मिली कि आपके फादर ने आपको चर्च जाने के लिए अलाउ कर दिया। आप यंग लड़के हो, आप यंग लड़की हो, आपके फादर ने कहा, आपने कहा बाबा मैं चर्च जाना है, ओके जाओ। पर अगर चर्च आके आपने गलत काम किया, आपने उस ग्रेस को गाली दी आपने। और परमेश्वर नफरत करता है जब आप अपनी ग्रेस को गाली देते हो। परमेश्वर ने कहा दाऊद, क्या तुम्हें पत्नियां नहीं दी, क्या तुमने राज्य नहीं दिए, मैंने सब कुछ तुम्हें दिया, फिर भी तूने हित्ती उरिया की पत्नी को अपना क्यों किया और हित्ती को क्यों मरवाया? तूने अपनी ग्रेस को गाली दी, इसीलिए उस गाली के कारण अब तू सफरिंग में से होके गुजरेगा, चाहे तू मेरा दास क्यों नहीं है। आपने प्रेयर की, प्रभु ने आपकी लाइफ में काम किया, और आपको लगता है शायद आपकी प्रेयर ने काम किया या फास्टिंग ने काम किया। लोग बैठे हैं प्रेयर फास्टिंग करके, उनकी लाइफ में कोई काम नहीं हुआ। तो अगर आपकी लाइफ में हुआ, बी थैंकफुल। सिर्फ मूर्ख हैं, फूल वही हैं जो अनग्रेटफुल हैं। Only great fools are ungrateful. महान मूर्ख जो हैं वही धन्यवाद ना करने वाले लोग होते हैं। प्रभु ने आपको एक टेस्टिमनी दी, आप चर्च में बैठे हो गवाही लेके, पर आपका ध्यान थैंक्स करने की ओर नहीं है, आपका ध्यान दूसरी गवाही की ओर है। वो कब होगी? पहले पहली का एंजॉय तो कर लो, पहली को दे तो दो, पहली में जी तो लो। अगर आप आज सेटिस्फाइड नहीं है जो प्रभु ने आपको दिया, कल आप नहीं सेटिस्फाइड होंगे, गारंटी है ये।
ऐसे लोग हैं जिनको उनकी फैमिली वाले अलाउ नहीं करते आने के लिए, ऑनलाइन देख रहे हैं इस टाइम, और आप बैठे हो सामने ग्रेस ग्रहण करने के लिए। आप जब छोटी बातों में परमेश्वर के हाथ को समझ जाते हो, डिवाइन अरेंजमेंट परमेश्वर का समझ जाते हो कि ये परमेश्वर का डिवाइन अरेंजमेंट है और उसका फायदा उठाते हो। बाइबल कहती है उस ग्रेस का फायदा उठाओ जो तुम्हारी लाइफ के ऊपर है। हालेलुया। अगर आप अपने अनुग्रह को गाली ना दे तो जो है, चाहे वो छोटा है चाहे वो बड़ा है, क्योंकि जब आप इस लेवल पे आ जाओगे कि सब कुछ आपकी आंखों के सामने बड़े-बड़े मिरेकल हो रहे होंगे, तो आपको इतना फेथ दिखाने की जरूरत नहीं है, आपको मालूम है परमेश्वर कर रहा है। लेकिन छोटे लेवल से जब आप फेथ दिखाते हैं, अपना विश्वास दिखाते हैं, वो असली बात है। आमीन। वहां से परमेश्वर आपको बनाता है और जब आप बन जाते हैं, दैट्स इट. यही चाहता है परमेश्वर। आमीन। अपनी ग्रेस को गाली नहीं देनी। जो प्रभु ने आपकी लाइफ में किया उसे खराब नहीं होने देना। आमीन। आत्मिक सेंसिटिव होना है, सेंसिटिव होना है, बुद्धिमान बनना है जो आपके आसपास परमेश्वर आपके लिए कर रहा है। या तो आप शारीरिक मजे ले लो या ग्लोरियस मजे ले लो। शारीरिक मजे दो मिनट के, चार पांच मिनट के हैं। ग्लोरियस मजा आपको चौबीस घंटे आता है। आप चौबीस घंटे उस मजे को लेते हो और लोग लेते हैं साथ में। आमीन। अपनी ग्रेस को गाली मत दो। जो जगह प्रभु ने आपको दी है उस पे खड़े रहो। नो मैटर क्या फाइट है, नो मैटर क्या प्रॉब्लम्स है, क्योंकि आपकी ब्लेसिंग उसी प्लेस से शुरू होती जो सर्वशक्तिमान की। हाँ, ठिकाना कौन पाएगा? जो उसके छाए हुए स्थान में, जो परम प्रधान के छाए स्थान में बैठा रहे, सर्वशक्तिमान की छाया में बैठा रहे का मतलब यशब, यशब का मतलब जो प्लेस आपको मिला उस पे खड़े रहो, खड़े रहो उस पे। एक दिन आपका रिश्तेदार आपको बोल सकता है कुछ नहीं हुआ, गालियां निकाल सकता है। छह साल पांच साल रुक जाओ, आप ढूंढोगे उसको कहां गया, मिलना चाह-, चाहूंगा तो मैं तुझसे। वो छुपता फिरेगा कि यार इससे मिलना नहीं, अगर मिला तो मुझे गालियां पड़ने वाली है इनडायरेक्टली। आमीन, इनडायरेक्टली गालियां पड़ने वाली है। हालेलुया। और लोग बोलते शायद मैं घमंड कर रहा हूं, मैं घमंड नहीं कर रहा हूं। नहेम्याह को पूछा उसके राजा ने, तेरा मुंह उदास क्यों है? ना तू रोगी है, तेरा मुंह उदास क्यों है? क्योंकि राजा के सामने उदास मुंह से जाने का मतलब राजा की बेइज्जती करना कि मैं तेरे राज्य में हैप्पी नहीं हूं।
तो राजा मरवाते भी थे लोगों को, मार देते थे लोगों को गुस्से में, दंड मिलता था उनको। आप यीशु मसीह की प्रेजेंस में हो और रंग उतरा हुआ है, सूट डाला हुआ है जो प्रेस नहीं किया, ये नहीं कि सूट नहीं है या प्रेस नहीं है, महंगा सूट डालने की जरूरत नहीं, पर कम से कम अच्छा और प्रेस किया और साफ सुथरा तो हो। आप प्रभु की हुजूरी में आए हो और उदास हो, और जो उदास बैठा उसका पड़ोसी उससे पूछे, यार तू वही नहीं जिसने गवाही दी थी? हाँ हाँ दी थी। अब क्या हुआ? अब मेरी बेटी घर से भाग गई है, हाँ, या मेरा काम ठीक नहीं, पर तेरे को तीन गवाहियां मिल चुकी। हाँ मिल चुकी, अब चौथी के लिए मैं उदास हूं। अब तू उदास रहेगा क्यों? तीन के लिए आनंदित रहना ये तेरा काम था। परमेश्वर आपको दो साल में कोई परफेक्ट लाइफ नहीं देने वाला जिस तरह की आप समझते हैं। हाँ, कि चारों पांचों दिशाओं में आप आसमान पे रोज आपको स्वर्गदूत लेने के लिए आएंगे, बादलों पे आपको काम पे छोड़ने जाएंगे। नो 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 नो, आप फाइट करते हैं, बनते हैं जैसा आपको बनना है, जैसा आप चाहते हैं बनना, और आप बनते हैं वैसा। फिर वो इमेजिनरी लाइफ सच होती है। हाँ, परफेक्ट लाइफ सच होती है, आती है लाइफ में, लेकिन एक टाइम के बाद, एक फाइट के बाद, एक मेहनत के बाद, जिस दिन वो ग्रेस जो प्रभु ने आपको दी, छोटी बड़ी कुछ भी, जिस दिन आप आनंदित रहना शुरू हो गए और आनंदित रह के रोज आप उठे और आनंद में हुए, और आपकी एनर्जी बताती। कुछ लोग ऐसे उनके पास जाओ जो आपकी बची कुची एनर्जी वो भी खत्म हो जाती। आपको ऐसे लोग आपके आसपास चाहिए जो हमेशा आनंदित हो, एनर्जी से भरे हुए हो, जो प्रभु उनकी जिंदगी में, ऐसा नहीं कि दूसरों की जिंदगी में नहीं कर रहा, पर उनका ध्यान और आगे, अब और क्या, अब और क्या। क्या परमेश्वर ने ठेका ले रखा तुझे ब्लेस करने का? कई बार कुछ लोग सोचते हैं अगर हम अमीर रिश्तेदार के घर में पैदा हो गए, हमारा रिश्तेदार अमीर है तो उसकी जिम्मेवारी है हमें ब्लेस करना। क्यों? आपके रिश्तेदार से ठेका करके आए थे क्या दुनिया में कि मैं तेरे रिश्ते में आ रहा हूं और मुझे अमीर करना तेरी जिम्मेवारी होगी? हाँ, बैठ के बातें करेंगे रिश्तेदारों की, ले देख तो तेरी मासी किन्नी अमीर है, ले तेनू सद्या कदी उन्हें? क्या अपनी मासी से, मासी से अपनी क्या क्या ठेका करके आए थे दुनिया में कि मैं मासी तेरे तेरी भैन दे घर आन लगा ते मैनू अमीर करना ते अमेरिका दा वीजा भेजना तेरी जिम्मेवारी होएगी? नो, वो अपनी मेहनत से गए, आप अपनी मेहनत से जाओगे, आप अपनी मेहनत से जाओगे आगे। हालेलुया। बातें करने की जरूरत नहीं है बैठ के रिश्तेदारों के विषय में, सोचो मैंने क्या करना है। तू बच, तेरा घराना, तू बच, तू अपनी ग्रेस को गाली मत दे। ऐसे लोग बनो कि लोग जब आपको देखें तो एनर्जी से भरपूर देखें, आनंदित, खुशी, खुश होके। लेकिन ये नहीं कि आनंदित खुश होने का मतलब ये नहीं आपकी लाइफ में चैलेंज नहीं होगा, होगा चैलेंज, एक तरफ चैलेंज चलता होगा पर आप आनंदित हैं।
ऐसा मैं जिया हूं, ऐसे जिया हूं मैं। एक तरफ चैलेंज है लेकिन मैं आनंदित हूं, और फेक आनंदित नहीं हूं, सच में आनंदित हूं। क्यों? हाँ, डॉक्टर बोल रहा है मैं बीमार हूं, पर मैं स्वर्ग जा रहा हूं, मैं आनंदित हूं। पहले ऐसा आनंद आता है कि जीवन में तो कुछ नहीं हो रहा होता, पर मैं आनंदित हूं। फिर प्रभु करना शुरू करता है। आज मेरी लाइफ में सब कुछ है, इस यहां भी वहां भी, मैं आनंदित हूं ज्यादा। कुछ लोग होते हैं आपके, आप उन्हें देखो तो वो आनंदित नजर आते हैं आपको, एनर्जी से भरे हुए। आप जो आपको मिला पुराना, आप थैंकफुल हो, आप ग्रेटफुल हो, तो हो सकता है जिसके पास नहीं हो मेरा ध्यान उसकी तरफ ना जाए, जिसके पास है उसे मैं ज्यादा दूं। ऐसा परमेश्वर चलता है, उसके लोग भी ऐसे चलते हैं। आपको आनंदित रहना है जो आपके पास है, फेथफुल रहना है जो आपके पास है, पवित्रता में रहना है जिस जो आपके पास है। शैतान सो गेम्स खेलेगा। हाँ, आप बंदों की जगह, आप बंदों की झुंड में सेवा कर रहे होंगे दरियों की, और एक बीच में लेडी आ जाएगी। हाँ, आपको पता क्या है ये? सिर्फ आपकी डेस्टिनी खराब करने का तरीका है ये। मालूम है शैतान को आप बढ़ने वाले हो। अब वो एक पकड़ेगा औरत को या एक बंदे को पकड़ेगा, कहीं ना कहीं से आपको चुभ होने के लिए सुई, अगर चुभ गई तो आप गए। अगर आप मेरी जगह हो गए, आप दिमाग दिल्ली उधर कर लोगे, क्या मैं देखा ही नहीं तेरे को। आमीन। कितने समझ रहे हैं? आपको दिमाग लगाना है, आप एक फाइट में हो और शैतान आएगा आपके पास सौ बहाने लेके। पुराना शैतान है वो, हजारों साल उसकी उम्र है, बड़े बड़े दास गिरा दिए, लोग गिरा दिए। उसे मालूम है आपकी नस कहां है कमजोरी वाली। जो जीत गया वही खड़ा है आज। मैंने लोग देखे, पास्टर देखे गिरे हुए, सेवा में आए, जेन्युइन शुरू किया, पर अब कहां है? कहीं नहीं। शुरुआत अच्छी करना ठीक ठीक बात है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अंत अच्छा करना दुनिया की सबसे बड़ी बात है। आमीन। क्या करना? अंत अच्छा करना दुनिया की सबसे बड़ी बात है। आप देखो शैतान कहां से आ रहा है आपके पास। आमीन। किधर से आ रहा है, कौन से एंगल से आपको घेरने की कोशिश कर रहा है। बुद्धिमान बनो भाई और बहन, बुद्धिमान बनो। आमीन। आपको मालूम होना चाहिए क्या हो रहा है मेरे आसपास। जो आपको प्रभु ने दिया उसको गाली मत दो। ध्यान रखो, आप, आपकी पोजीशन, आपकी, आपकी बॉडी के सामने मैं पौड़ियां देख रहा हूं जिसपे आपने, आपने चढ़ना है, आपके आंखों के सामने।
अभी राइट नाउ जब मैं आपकी ओर देखता हूं बहनों की तरफ, पौड़ियां लगी दिखती है मेरे को, जिस पे आपको चढ़ना है बस। और शैतान कोशिश करेगा पूरी कहीं से आपको फंसाए। वो रियल लाइफ में जियो। जो गाने आप सुन रहे हो कभी देखो उनका बना क्या, कहाँ है वो, और आप गाना सुन सुन के किसको याद कर रहे हो, इमोशनल हो गए हो। यहां जियो धरती पे, असली लाइफ में आ जाओ, हिलाओ एक दूसरे को, आमीन। आ जाओ वापिस असली लाइफ में, आमीन। धरती पे जियो, यहां पे असली लाइफ में, आमीन। अपनी ग्रेस को गाली नहीं देना। आज अगर छोटी ग्रेस है उसमें आप बने हो, खड़े हो, अड़े हो, शक नहीं कर रहे हो, वो बढ़ती जाएगी। वो कोई हल नहीं है आपके परिवार को बचने के अलावा, कोई हल नहीं है आपको बढ़ने के अलावा, कोई हल नहीं आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन का हल होने के अलावा, कोई हल नहीं। मैं नहीं कह रहा हूं कि यहां पे आने वाले ज्यादातर लोगों का हल हो जाएगा, मैं ये कह रहा हूं कि सबका हल हो जाएगा। मैं नहीं कह रहा हूं कि बड़ी परसेंटेज है 99.9 है जिन लोगों का हल हो जाएगा। मैं कह रहा हूं 100% हल होगा अगर आप खड़े रहेंगे तो। परमेश्वर एक को भी कुछ भी हो, आपकी लाइफ में बड़ा इंसिडेंट क्यों ना हुआ हो, बड़ी दुर्घटना क्यों ना हुई हो, मसीह में आने के बाद भी कुछ ऐसा क्यों ना हुआ हो, प्रभु आपको खड़ा करेगा, गवाही जरूर देगा, कुछ ऐसा करेगा जो कभी ना हुआ हो।